इस वीडियो में student हम लोग निकालेंगे कि सियर रूफ़ाइब क्रोमियम पेंटोकसाइड में क्रोमियम का oxidation नमबर कितना होता है अगर हम ये guess करते हैं कि oxygen का general oxygen नमबर माइनस टू oxygen का जे general oxidation नमबर होता है वो होता है माइनस टू जैसे CO2, CO, SO2, SO3, H2O, Na2O ऐसे बहुत सारे compound हैं लगभग 99% compound में oxygen का oxidation number minus 2 होता है तो अगर यहाँ पर भी हम लोग oxygen का oxidation number minus 2 पकड़ कर chromium का oxidation number निकालते हैं तो उसी साब से chromium का oxidation number आएगा plus 10 क्योंकि chromium का हुगया X और oxygen का minus 2 into 5 is equal to 10 इसको solve करेंगे तो X is equal to plus 10 मतलब CRO5 में chromium का oxidation number plus 10 लेकिन यह सही नहीं है यह actually गलत है मतलब CRO5 में chromium का oxidation number plus 5 नहीं है sorry plus 10 नहीं है इसका reason simple सा है कि कोई भी element periodic table में कोई भी element periodic table में उसका जो group number होता है उसका जो period होता है उसका oxidation number उससे ज्यादा नहीं हो पाएगा in short जैसे chromium का electronic configuration अगर लिखते हैं तो यह होता है 4s135 chromium का electronic configuration थोड़ा सा abnormal होता है actually इसका atomic number 24 है उस हिसाब से 4s234 होना चाहिए था लेकिन abnormality के कारण यह होता है 4s135 तो यहाँ पर total electron कितना है 5 और 1 मिला कर 6 मतलब chromium का जो maximum oxidation number होगा वो होगा plus 6 plus 6 से ज़्यादा नहीं हो सकता यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं plus 10 मतलब यह गलत है तो सही oxidation number क्या है यह जानने के लिए हमें सबसे पहले जानना पड़ेगा chromium का जो स्वरी CRO5 का structure CRO5 का structure इस तरह का होता है यहाँ पर जो 5 oxygen है इस तरह से एक दूसरे से जुड़ा वह होता है मतलब एक oxygen chromium के साथ directly double bonded और 4 oxygen through पर उक्साइड linkage यह यहाँ पर जुड़ा होता है तो पर उक्साइड जो linkage होता है यह इस किसम का होता है इस ही साम का oxygen के बीच में एक sigma bond और यह oxygen एक sigma bond के थूँ और यह oxygen एक sigma bond के थूँ किसी दूसरे atom के साथ जुड़ा होता है यह एक ही atom के साथ यह दोनों जुड़ा हो सकता है जैसे Na2O2 BaO2 यह सभी paroxid linkage है तो paroxid में क्या होता है oxygen का oxidation number minus 1 होता है तो यहाँ पर हम लोग जो 4 oxygen देख रहे हैं जो paroxid linkage के थ्रू जुड़ा हुआ है इन सभी 4 oxygen का oxidation number minus 1 minus 1 minus 1 होता है और यह जो double bonded oxygen है इस oxygen का oxidation number minus 2 होता है तो उस हिसाब से अगर यहाँ पर हम chromium का oxidation number निकालेंगे तो chromium हो गया x और इस oxygen का हो जाएगा minus 2 और minus 1 कितना है 4 oxygen है तो minus 1 into 4 is equal to 0 इसको solve करेंगे तो हम देखेंगे कि chromium का oxidation number कितना हो रहा है प्लस 6 यह सही answer है तो CRO5 में CRO5 में chromium pentoxide में chromium का सही oxidation number कितना है plus 5 तो इस prudent यह structure को याद रखना है इस structure को कहा जाता है butterfly structure इसको कहा जाता है butterfly structure तितली जैसा चेहरा है इसलिए इसको butterfly structure कहा जाता है और यहाँ पर chromium का oxidation number कितना है plus 6 ओके झाल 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 झाल